हेलो फ्रेंड, तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Trick Pharmacy में। दोस्तों आज बात करने वाले हम influenza के बारे में। तो influenza होता कैसे है इसके बारे में डिस्कस करेंगे, इसका सिम्पटम क्या होता है, इसका incubation पीरियड क्या होता है, इन सभी के बारे में आज हम डिटेल स्टडी करेंगे। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आइए देखते हैं influenza होता क्या है। Influenza जो है एक प्रकार का इन्फेक्शियस डिजीज़ होता है। इन्फेक्शियस डिजीज़ फ्रेंड उसको बोलते हैं जैसे वन पर्सन को, किसी एक पर्सन को अगर हुआ है, ठीक है, अगर एक पर्सन को यह डिजीज़ हुआ है तो इसके कारण दूसरे पर्सन को भी हो सकती है, तो इसको आप बोल सकते हैं कि एक प्रकार का कम्युनिकेबल डिजीज़ है, ठीक है। तो मान लीजिए ये पर्सन है, इसको यह इन्फेक्टेड पर्सन है, किससे, influenza वायरस से। अगर इसने क्या कर दिया, स्नीजिंग कर दिया, स्नीजिंग किया तो स्नीजिंग के जो ड्रॉपलेट है छोटे-छोटे, तो इस पर्सन के पास चले जाते हैं। तो ड्रॉपलेट में जो हमारा जो वायरस होता है influenza वायरस, इस ड्रॉपलेट के साथ-साथ इस पर्सन के अंदर चले जाएंगे तो यह भी पर्सन जो होता है नॉन इन्फेक्टेड पर्सन रहता है, बाद में यह भी इन्फेक्टेड हो जाता है, उसे बोलते हैं इन्फेक्शियस डिजीज़। तो यह हाईली इन्फेक्शियस डिजीज़ होता है, बहुत जल्दी ही फैलता है। अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। जो सेकंड पॉइंट में लिखा गया जो influenza है, इसको हम बोल सकते हैं फ्लू भी बोलते हैं, आप लोगों ने सुना भी होगा। और जो हमारा influenza है यह क्या होता है कि influenza वायरस के थ्रू ही कॉज करता है, ठीक है। अब अगले पॉइंट की बात करें, मैंने इसके पॉइंट को पहले ही डिस्कस कर लिया कि यह एक प्रकार की कम्युनिकेबल डिजीज़ है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैलती है। अब अगर अगली पॉइंट की बात करते हैं कि यह जो होता है influenza होता है कॉमनली विंटर के सीजन में होती है, जब सर्दी का मौसम आता है, आपने देखा होगा काफ़ी लोगों को यह होता है, ठीक है। अब जो हमारी लास्ट पॉइंट, तो यह मेनली विंटर के सीजन में होगा होता है, ज़्यादातर आप देखे होंगे सर्दियों के मौसम में लोगों को influenza होता है। अब लास्ट पॉइंट की बात करें तो जो हमारा influenza है एक प्रकार की एक्यूट रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन होता है। एक्यूट की बात करते हैं तो एक्यूट मतलब कि यह ठीक हो जाता है कुछ टाइम बाद, ठीक है, यह मतलब ज़्यादा समय तक के लिए नहीं होता है। एक वर्ड आता है एक्यूट, एक वर्ड आता है क्रोनिक। क्रोनिक एक ऐसी डिजीज होती है जो ठीक नहीं होती है, और एक्यूट ऐसी डिजीज होती है जो शॉर्ट टाइम के लिए होता है, कुछ टाइम बाद ठीक हो जाता है, ठीक है। तो लास्ट सेमेस्टर है, आप अच्छे से पढ़ाई करते लिए तो आपके लिए एक शायरी है हमारे पास, जब मंजिलें करीब हो तो मेहनत ज़बरदस्त करना, जब मंजिलें करीब हो तो मेहनत ज़बरदस्त करना, जीत निश्चित है तुम्हारी, बस तुम अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहना। तो इसी मोटिवेशन के साथ आप influenza को पूरा देखिएगा। तो आइए आगे देखते हैं इसका जो पॉजिटिव एजेंट भी आपने देख लिया तो आपको बताना नहीं है, लेकिन आप क्या करना है, जब आप लिखेंगे एग्जाम में तो इसका पॉजिटिव हेडिंग हेडिंग डाल के ही लिखेंगे, ठीक है। तो डालेंगे पॉजिटिव एजेंट क्या होता है, तो पॉजिटिव एजेंट में लिखेंगे influenza वायरस। तो अब बात करते हैं इसके incubation पीरियड के बारे में। Incubation पीरियड, incubation पीरियड उसको बोलते हैं, मान लीजिए एक कोई पर्सन है, ये कोई पर्सन है, ठीक है, यह नॉन इन्फेक्टेड पर्सन है, नॉन इन्फेक्टेड पर्सन है मतलब इसको जो है influenza जो है यह नहीं हुआ है, ठीक है। तो मान लीजिए कोई यहाँ पे इन्फेक्टेड पर्सन एक, ठीक है, ये इन्फेक्टेड पर्सन है, तो मान लीजिए यह स्नीजिंग किया, इसके द्वारा जो ड्रॉपलेट है और जो वायरस है influenza वायरस इस पर्सन के अंदर चला गया। अब इस पर्सन के अंदर जाने के बाद कुछ टाइम बाद या कुछ दिन के बाद इसके अंदर जो है influenza के सिम्पटम दिखने लगेंगे, तो इसी को बोलते हैं incubation पीरियड बोलते हैं। तो इसका जो incubation पीरियड होता है वन टू टू डेज होता है, ठीक है। तो इसके हेडिंग में आप इसके आंसर में लिखेंगे one two one two two days, ठीक है। तो I hope आपको ये भी पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं मोड ऑफ ट्रांसमिशन के बारे में। Mode of transmission, mode of transmission friend उसको बोलते हैं कि किस कैसे मतलब कि जो influenza है कैसे फैलता है, ठीक है, उसी को बोलते हैं मोड ऑफ ट्रांसमिशन। तो पहला है, इसमें पहला आप लिख सकते हैं इन्फेक्टेड, इन्फेक्टेड ड्रॉपलेट के कारण। ये पेन नहीं चल रही है, दूसरे से लिखते हैं। ड्रॉपलेट के कारण फैल सकता है, ठीक है। कोई इन्फेक्टेड पर्सन है, वह क्या किया, नॉन इन्फेक्टेड पर्सन के पास जाके स्नीजिंग कर दिया या तो कफिंग कर दिया, तो उसके ड्रॉपलेट के थ्रू भी influenza हो सकता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट की बात करते हैं, डायरेक्ट कांटेक्ट के कारण, डायरेक्ट कांटेक्ट के कारण भी फैल सकता है। मान लीजिए कोई इन्फेक्टेड पर्सन है, वो क्या, क्या किया, नॉन इन्फेक्टेड पर्सन से जाके हाथ मिला लिया, ठीक है, तो उसके थ्रू भी फैल सकता है हमारा influenza वायरस। तो अगला जो है use of object, use of object, use of, use of infected, infected object. मान लीजिए कोई पर्सन है, उसको influenza जो हुआ है, ठीक है, तो अगर वो क्या करता है कि उसका जो मान लीजिए कपड़ा है या तो कुछ भी है, वॉच है या कोई भी चीज़, अगर नॉन इन्फेक्टेड पर्सन उसको छू लेता है या तो उसको पहन लेता है तो उसको भी हो जाएगा influenza. तो इसको, इसको हम बोलते हैं मोड ऑफ ट्रांसमिशन। तो आगे अब बात करते हैं सिम्पटम के बारे में। तो आइए देखते हैं सिम्पटम होता क्या है।
तो हेडिंग डाल लेते हैं हमारी है आगे सिम्टम। तो कौन कौन से जब किसी पर्सन को कैसे हम पता करेंगे कि उसको influenza हुआ है, मतलब उसके अंदर कौन कौन से सिम्टम हमें दिखेंगे। तो पहला है कि इसमें हाई फीवर रहेगा, ठीक है, हाई फीवर रहेगा, ठीक है। सेक हाई फीवर मतलब इसमें जो होता है one two two degree Fahrenheit जो है फीवर रहेगा, इतना ज़्यादा, ठीक है। और इसमें क्या होगा, हेडेक होगा, हेडेक, ठीक है, हेडेक रहेगा, ठीक है, सर में दर्द रहेगा, स्नीजिंग आएगी, स्नीजिंग आएगी, कफिंग होगा, कफिंग होगा मतलब नाक बहेगी, रनिंग नोज, नाक बहती है, ठीक है। और इसमें क्या रहता है, सोर थ्रॉट रहता है, सोर थ्रॉट, सोर थ्रॉट रहेगा, ठीक है। ये सब सिम्टम जो है देखने को मिलते हैं। और एक और है चीज, इसमें ठंडक लगती है, ठीक है। तो ये सभी सिम्टम हमें influenza जिसको हुआ रहेगा उसके अंदर देखने को मिलेगी। तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। फिर आगे हम बात करते हैं जो हमारा अगला हेडिंग दिया है लैबोरेटरी डायग्नोसिस। कौन कौन से जो लैबोरेटरी डायग्नोसिस हम influenza के लिए करते हैं, तो इसको भी हम देख लेते हैं। तो हेडिंग डाल लेते हैं लैबोरेटरी डायग्नोसिस, लैबोरेटरी डायग्नोसिस, ठीक है। तो हम influenza के लिए जो लैबोरेटरी डायग्नोसिस करते हैं, पहला हम करते हैं वायरल कल्चर करते हैं, वायरल कल्चर करते हैं और आरटीपीसीआर करते हैं, आरटीपीसीआर करते हैं और एक और करते हैं रैपिड एंटीजन स्कैनिंग, स्कैनिंग करते हैं। तो ये तीन हमारे लैबोरेटरी डायग्नोसिस है influenza के लिए, हम तीनों करते हैं, ठीक है। चाहे हम वायरल कल्चर कर सकते हैं इसको पता लगाने के लिए, चाहे आरटीपीसीआर कर सकते हैं, चाहे रैपिड एंटीजन स्कैनिंग कर सकते हैं, तो तीनों कर सकते हैं। तो इसको आप लिख सकते हैं। अब बात करते हैं prevention and control of influenza. जो influenza है उसको प्रिवेंट कैसे करेंगे और उसको कंट्रोल कैसे करेंगे। तो हेडिंग डाल लेते हैं prevention, prevention and control of influenza, ठीक है। तो इसमें पहला क्या करेंगे कि जब हम कफिंग करेंगे या स्नीजिंग करेंगे तो उसको क्या करना हमें, या तो जो टिश्यू पेपर आते हैं उससे अपने नाक को या और मुंह को ढकना है। तो इसी को पहले हम लिख लेते हैं cover our, our nose and mouth, mouth during sneezing and coughing, कफिंग। जब हम स्नीजिंग करेंगे या कफिंग करेंगे तो अपने नाक और मुंह को हमें ढक लेना है ताकि दूसरे पर्सन को ना हो सके, ठीक है। दूसरा क्या करेंगे, इसकी जो वैक्सीन आती है, मतलब वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन मतलब जो influenza की वैक्सीन आती है उसको हमें लेना है, ठीक है। और इसमें जो आइसोलेशन करते हैं, इम्पॉर्टेंट पॉइंट है आइसोलेशन, मतलब जिस पर्सन को influenza हुआ है उस पर्सन को हमें आइसोलेट कर देते हैं, ठीक है, उसको मतलब अलग कर देते हैं। फिर अगला है अवॉइड ओवर क्राउडिंग, मतलब हमें भीड़ वाले जगह पे जाने से बचना है। Avoid, avoid over crowding, over crowding मतलब भीड़ वाले जगह से हमें जाने से बचना है, ठीक है। और हमें एंटीवायरल ड्रग यूज करना है, एंटीवायरल जो ड्रग आते हैं, ठीक है, उसका हमें यूज करना है अगर हमें influenza से बचना है। और हमें क्या करना है, जो स्मोकिंग है, अवॉइड, अवॉइड स्मोकिंग, स्मोकिंग को अवॉइड करना है। तो इतना ही इस वीडियो में था, ठीक है। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।